गुरु के सुमिरण मात्र से नासत भीगन यननन् ताते स्रव आरंब में जावत हैं सबसन् गुरु को कीजे बंदना भाव से बारंबार नाम की नौका से किया जिसने भो से पार इस सबसे पहले सभी भगवत भगध क ऊसके बाद सुरी गुरु माहराजी माता जी किरपां से थोड़ा दर शखेंगे जो बिचार अच्छा लगे उसको अपनाना जो नहीं अच्छा से लगे छोड़ देना जैकारा में कंजुसी नहीं करेंगे जैकारा जोर से लगाएंगे जगाअफिनिस स्रहा अहन आची महाराश जी की सभी तिपमानप्रीसों की जय पुझनिय महात्मा जी आदनिय बाई जी और समस्त भक्त समाज आज एक बहुत महत्पूर दिन है जो स्रीहंस जी महाराज जी का जनन दिन के उस्तों में जो मनाया जा रहा है ये जो है इस ज्ञान के सुरुवात करने वाले इस ज्ञान को देने वाले स्रीहंस जी महाराज जी और जगत जननी माता जी की किरपा से या ज्ञान सारे संसार में फैल रहा है और हर समय में महान पूसाय संसार में और ज्ञान का परचार परचार किया गया है लेकिन कलजुग के अंदर में ऐसी क्या ज़रूत पड़ी कि जिसके लिए घर-घर में परचार करने के लिए संत महात्मा जाते हैं बड़े-बड़े प्रोगाम होते हैं चाबी सेस्ता है इसका जुक के अंदर में तो बताते हैं कि इस जुक में जो पुन्य कमाने का मारग है वो यग्य से नहीं है तब से नहीं है दान से नहीं है और किसी प्रकार के और पुन्यों का ज़्यादा महत्तु नहीं दिया गया है तो कहा गया है इस जुग में कोई अजी पुन्यात्मा है और पुन्यात्मा कोई कारी कर रहा है तो इस जुग की महिमा दिखा है रामैन में कल जुग के वाल नाम याधारा सुमिरी सुमिरी नर उतर ही पारा नहीं कलिका रामा नहीं भाक्ति विवेकू राम नाम याधारा नहीं भाक्ति विवेकू प्रेमी सजनों इस कल जुग में उस नाम की महिमा गाई गई है अब प्रसना आता हूँ कौन सा नाम है जिसकी महिमा गाई गई है अब वो कैसा नाम होगा तो कहते हैं तू सिदाजी कि वो नाम ऐसा है कि सारे संसार का केंद्र है उसका भजन ध्यान करने के लिए सभी संत महात्माओं ने एक मत होकर के उसी का सजू से त्रेता चे द्वापर तक कल जुग में महिमा पर उसका ध्यान भजन और जुगों में और तरीका से किया गया पर इस कल जुग में महा पुरुसरे से आये जिन्हों ने उसका ध्यान सुम्रन भजन सरल कर दिया क्या कहा कि बिदि हरी हर जाको ध्यान धरत है मुनिजन सहस अठासी सोई हंस तेरे घटमाही अलग पुरुस अभिनासी कि जिसका ध्यान ब्रह्मा विस्मु महेश करते हैं और अठासी हज़ाद सी मुनि करते हैं और सारे देवी द्योता करते हैं वह ध्यान क्या है तो उसी ध्यान के लिए ये हमारे जो गुरु महराजी है माता जी है असरी हंजी महराज माता जी ये उसी ग्यान का परचार परसार करा रहे हैं वो नाम जो सारे संसार में वोत प्रोत है अब बताया गया है वो ने इतना नाम है महान तो उसको कैसे किया जाए वो क्या है वो नाम जिसको सिरी महराज जी बार बार अपने ससंग में समझाया करते थे कि वह नाम ज़़िती तुमने जान लिया तो सारे संसार का रह से कोई बाकी ने लेगा तो कहते हैं अब वह नाम इसके किसके लिए सुलब है किसके लिए नहीं है पर और जुगों में उस नाम का भगवान का नाम का सुम्रण करने लिए हर विक्ति अधिकारी नहीं था अब थी बड़े-बड़े नियम्-겠어 ते जो व्यक्ति वही कर सकता था जिसको करने लायक होता तो वही ग्यान को प्रात्त करता था अगरता यू Kellie अडर मेरे च्या बाट कि जो यह ग्यान प्रतेक मनुस्त के लिए सुलब कर दिया तो काते हैं वह नाम क्या हैqun जो सब के लिए सुलब है तो तू सिदा जी लिखते हैं सब ही सुलाभा सब दीन सब देशा सेवत सादर समन कलेशा कि भाई वह जो नाम है प्रमात्मा का उस्के लिए सुलब है उसमें किसी के लिए मनाई नहीं है सब ही सुलब y Speaking in मात्र होना चहिए और सब दिन यह नहीं स्वमार दिन अच्छा है मंगलवार खराब है अज्बा कर सकते हो और सब देश-क लोग इसको जान सकते हैं और सकते है अब परसनाता है और नाम कितना महान होगा जो सब के लिए सुलब कर दिया गया और सब कोई जब सकते हैं जान सकते हैं उसका तो कहते हैं कि सेवत साधर समन कलेशा है जिस हमारे जीमन में कोई कलेश दुख है जो हमारे जीमन में अनेक प्रकार की प्रसानिया हैं, उस सारे सुखों का खान है, सबही सुलब सब दिन सब देशा सेवत है, उसका सेवन करने से, आपके जीमन के सारे कलेश मिट जाते हैं अब प्रतेक मन से कहीन तहीं दुखी है, चाहे मन से दुखी है, चाहे तन से दुखी है, चाहे धन से दुखी है, चाहे परिवार से दुखी है, है तो सब के अंदर दुख, पर ऐसे कम से दवाई है, जो सब के लिए वह दवाई फिट कर जाए, तो तुलसिदा जी यही समझा करते हैं कि सब के लिए वो सुलब है और सब उसको जब सकते हैं और वहाँ दवाई सब के लिए फाइदेवंद होगी तो इसलिए श्रीहंस जी महराज माता जी उस नाम का प्रचार-प्रचार करा रहें पूरे विस्व में और आगे क्या कहा और जुगों में भक्ति कनी लिए काते थे भाव से जपो प्रेम से जपो किया नाम है फूर चरहाओ पत्ती चरहाओ नहां करके करो बड़े प्रिटिम बताया जाता था लेकिन कल्जु के अंदर में क्या कहा गया भक्ति करने लिए एधिन नाम को जानगे तो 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 सिदा जिस्तन जाते हैं भावे कुभ आवे अलके आलसे हूं नाम जपते मंगल दस दिसा हूं यह भाई वो जो नाम की महमा हम सुना रहे हैं उसको तो मेरी भाव से जपोगे तो भी फल देगा भाव से जपोगे तब भी फल देगा वह नाम हर एक व्यक्ती को सुबही सुब करेगा मंगल ही मंगल करेगा भाव से जपो पुभाव से जपो आलस में जपो बिना देखे जपो इतना सुलब इस कलजुग में इस महान पूस ने कर दिया है इसे लिए जब कोई चीज का जादा चूट होता डिस्काउंट हो जाता है तब उसका परचार किया जाता है मार्किट में कोई चीज़ा चूट होता है उसके परसे बाटे जाते हैं आप हाइदा उठा लो तो इस कलजुग के अंदर में वो महान पूस ने एक छूप दी है अब हर ब्यक्ति चाहता है लेकिन संत महात्मा काते हैं भाई सुख यह की जगाह तुदूर कहा रहे हो सुख तो यह जगाह है तो काते हैं सुख की मीन जहां नीर यागा धा सत्कुर सरन नहीं यह एको व्याधा जैसे मचली होती है उसको चाहिए पानी मचली को काप्रिय है क्या सुखा है केवल उसको पानी मिल जाए तो मचली को जब पानी मिल जाता है तो मचली सुखी हो जाती है उसको कोई दुख नहीं होता है ऐसे कल्जु के अंदर में कहा गया है सुखी मीन जहां नीर एगा था सत्गुर सरन नहीं को विया था जो गुरु महाराजी माहानपुरुस की सरण में आ जाता है उसके gurus ख़ोट को कि इसलिए वहां पर कहा गया है सुप चाहते हो आनंद चाहते हो तो उनके ज्ञान को जानों यह एक पीशनाई Oh झाओं कि और उनके ज्ञान को अपनाना अगा जिसको हमारे सास्त्रों में बर्णन किया गया है कि वह नाम आद तो बहुत लोग नाम जबते हैं कोई कुछ भी नाम जबता गाता है ये नाम सर्वस्रेश्ट है कोई कुछ बताता है लेकिन सास्त्र में कहा गया है भागवान किसन अर्जुन को समझाते है कि है अर्जुन तुम निरंतर करो युद्ध करो अब परस्निया आता है वो कौन सा नाम होगा जो निरंतर सुम्रण कर सकते हो आज लड़ाई के मैदान में तीन काम सौंपा गया दुस्मन को मारना है अपनी रच्छा करना है साथ साथ भजन करना है अब मंतर जब होगे तो नहीं कर पाओगे मंतरों का उचारण करोगे नहीं चल पाएगा तो आकिर वह कौन सा ग्यान अर्जुन को दिया भगवान किसन ने जो निरंतर सुम्रण किया जा सकता है भगवान संकर ने बताया समझाया माता पारवती को कि महा मंत्र जय ही जबत महेशू कासी मुक्त हेतु देशू वा भगव भगवान संकर ने कौन सा नाम जपा महा मंत्र महा मंत्र करत क्या होता है जिसका ना आदी हो ना अंत हो यहां पर भी निरंतर हो गया अब वह कौन सा नाम भगवान संकर ने जबते हैं और जबतने की क्रिया कासी नगरी को बताते हैं और कासी नगरी को मुक्ती का धाम बता या कि हे मानो यहीं नाम तुम भी जपोगे तो तुम्हारा मुप्ती हो जाएगा तो कवं सा नाम भग्वान संकर ने जपा जिसका ना आदी है ना अन्त है और यहीं चीज गुर्णानक जी भी काते हैं वहां भी एकी समझा रहें एकी सुमरो नान का जल्थल रहो समाए दूजा काहे सुम्हिए जो जन्मे ते मर जाए वो काते हैं यह भाई मैं उस नाम का जाब करता हूं जिसका बाइवरेशन इसका कंपन थिरकन परतेक जड़ा हो रहा है अब जल में थल में अब जल में क्या र हैं उनमें भी नाम दिखाई दे रहा है अब वो क्या नाम है जो एक की सुम्रन करने से सब चगह आपको दिखाई देगा उसी को रामयन में कहा सियाराम मैं सब जग जानी और करहूं करा मैं जो रिजूग प्राणी तुसी दाजी नुसको और दूसरे तरीकत कह दिया कि मैंने सारे संसार में उस्याराम को जाना है माना नहीं है आद दुनिया उसको मान रही है भगवान को मानती है पर जानती नहीं है और तुसी दाजी काते हैं कि मैंने जाना अब यहां पर एक प्रसन आता है कि सारे जग में जाना और भगवान राम का नाम ले रहे हैं भगवान रा हैं तो सारा सन्फार तो सारे जगमें तो सिरा जैने डिकलियर सेर कर दिया कि कि मैं उस नाम की महिमा जो नाम है जिसको मैं जबता हूँ उसी नाम को सूजी जबते हैं हे भाई मैं उसकी बराई कहां तक करूँ मैं भी असमर्थ हूँ ये कौन कह रहे हैं भग्मार राम अब लोग कह रहे हैं राम राम जपो अरे जब राम खुदे कह रहे हैं जिसे नाम को मैं जबता हूँ उसकी महिमा मैं स्वयम नहीं गापावूंगा तो दुनिया के लोगों क्या समझाओ गई कि ब्रम हते नाम है बढखो और उंज्वा कहते हैं जो ब्रम्हाते नाम घडर, उन्म्हाराम बढ़र खिए जान राम्ा ऑभ र्भगरान सब्याता है जो भगमान राम कर रहें जिसकी पढ़ाई मैंने कर सकता हूं उसकी मह हमाय भाह आता है ऩि उनको भी बढ़का बेगर हो आगे ने बढ़ते हैं उनको भी वड़ता है अत्तव आगे बढ़ते हैं और व्यापक में है उसको भी बढ़न द dóआ जो है तो इसलिए कर दो के अंदर मैं यह स्री होंस जी महराज जगत जन्नी माता जी की देन है कि वह नाम का भी जए आज सारे बिस में फैला रहे हैं तारे संसार में उसको देर हैं और वही जीच के चीज का बीड़ा हमारे गुरु महराजी से भूले जी महराज माता नंगला जी एस जान का प् भाई ने सुनाया वह कहते हैं जिसके अंदर दया होता है दया धरम का मूल बताया है जहां दया धरम है जिसके अंदर दया है वही धरम रहता है जिसके अंदर दया नहीं है वहां धरम नहीं टिक पाएगा है हमारे भोले बाबाजी के माता जी के अंदर दया धरम का भंडार है थ्वान है आई इसलिए फोट दो सब पहलों लिके चल लें तो वह नाम की महिमा जो आज परसार परसार हो रहा है वह परतेग मनुस्ता है कि मैं उसको जानू आप नहीं जानों के आप नहीं समझोगे तो अपना समय बेकार कर दोगे अब मनुस्त क्या समझता है एक चीज क कि शेवा करता है जबकि हमारे अंदर दो पाठ है एक सरीर है एक सरीर को चलाने वाला है एक सरीर है एक सरीर को चलाने वाला है तो हम सरीर के शेवा करते हैं जब से जनम लिए तब से सारा जिन दिन रात हम सरीर की सेवा कर रहे हैं लेकिन संत मात्मा काते हैं कि तुम सरीर की सेवा तो कर रहे हो लेकिन चलाने वाली की सेवा कब करोगे सबसे महिमात उसकी है जो तुम्हें हमें चला रहा है उसको कब सेवा करोगे उसको कब जानोगे जो हमें आपको चला रहा है एदि आपने हमने व तेटिकर वही किहरा जो बढ़ापा आता है तो सी संदेखना पर संदिकरते हैं तो कहां गया ओंट बद्लाव होता है लेकिन जो हमारे अंदर में बैठा हुआ है उसमें ना जमानी है ना बढ़ापा है वह आपका सबसे बढ़िया मित्र है अऊ सब से मित्र को जब अपना सुखी हो जाएगा सुखी वही होगा जो अपने अंदर चलाने वाली सक्टी को जान जाएगा मुझे कौन चला रहा है और यदि उसका खुराक यह खाना पीना नहीं है एक कपड़े लते नहीं है उसका खुराक आत्मा का खुराक प्रमात्मा का मिलन है प्रमात्मा का मिलन है अई शेले कहा गया है जब जीवात्मा प्रमात्मा से मिल जाता है तो उसका एक दूजी जनम बोलते हैं दूजी जनम संत्मात्मा जब जान देते हैं तो उसको किसंद जाते हैं कि दूजी जनम तुमारा दूसरा जनम हो रहा है अब दूसरा जनम की मतलब क्या है कियों की हमने माँ के गरफ से जनम लिया पर मैंने एपने आपको नहीं जान पाए मैं कूँँ हूँ लेकिन जब हमाई एक घ्यान मिलता है तभ पता कलता है मैं ये शरीर हूँ पर सरीर के अंδर जो चलाने वले सकती है मैं असली बूप में व पहने होगे हैं इसे हमारे संतमात्मा समझाते हैं कि वह आत्मा आपका अजर अमरअ अभिनासी है वह एसे शरीर कितने हजारों लाकों करभों पहन करके छोड़ देता है लेकिन वह एक ही जैसा रहता है अब उसी एक लिए हमारे तुस्य दाजी काते हैं कि इस्वर अंसजीव अभिनासी यह है मूल आप अभिनासी हो आपकी मृतुन नहीं होती है लेकिन कौन जो आपका चलाने वाला है आप प्रमात्मा के पुत्र हो पुत्री हो पर अपने पिता को नहीं जानते हो इसलिए दुखी हो यह खाली भावतिंग माता पिता को जानते हो लेकिन जो तुमारी आत्मा को जनन देने वाला है वह आपके माता पिता नहीं है उसका जनन देने वाला आपका इस्वर है प्रमा के लिए मतलब यहां तक परिश्रम किये कि हलवा हल जलाने वाले को भी पीछे पीछे चल करके गुरु महाराजी ने सथसंग सुना के ग्यान दिया इतनी बड़ी कुर्बानिया तक दुनिया को इमाहन उसने किया है उनको क्या ज़रुवत थी अपने पैर को दुखाने लिए महाराज मेरे फुर्सत नहीं है मेरे हल जोतना है तो कहने लगे महाराजी तेरे पार फुर्सत नहीं है मेरे पार तो फुर्सत है तो हल अपना जोता रहा और मैं तरह साथ सासंग सुना हूँगा वो हल जोता रहा उसके साथ साथ महाराजी चलते रहे और उसको ससंग सुना रहे थे लास्ट में उनके चर्णों में गिर गया का धन्यों प्रभू ऐसा महान पुर्स तो में दुनिया नहीं देखा जो मेरी हित के लिए इतना कष्ट उठा रहा है लास्ट में वह व्यक्ति महराजी के चर्णों में माफी मांगता है और काता है महराजी आप बैठ जाओ आज ससंग होगा करो और हम ससंग सुनेंगे आप फिर उसने ज्यान लिया तब महराजी को समझता है मिस जिनों इस ज्यान के परचार के लिए स्रिहां जी महराजी जिए जन्नी माता जी ने बहुत परिश्रम किया है आज यह फुलवारी जो लग रही है यह उनका देन है और इसका बिस्तार करने वाले हमारे भूले वाबा मंगला माता जी इनी सब्दों साथ सब्कों बहुत बहुत धन्यवाद सुने का बहुत सब्दों दे उसरी भूले जी महराजी कीजे हंसे भंसे कीजे